दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को सिर्फ सात रुपए का एक ऐसा स्टॉक बताने जा रहा हूं जिसने अभी कुछ देर पहले यहां पे धमाकेदार स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इस स्टॉक की कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बता देता हूं। तो इस कंपनी ने लास्ट वन मंथ के अंदर में अपने इन्वेस्टर्स को 18% के रिटर्न्स दे दिए हैं, जो कि पिछले एक महीने के हिसाब से काफी ज्यादा अच्छे रिटर्न्स हैं। एंड इस स्टॉक का जो करंट प्राइस है वो सिर्फ सेवन रुपीस के ऊपर में चल रहा है। जी हाँ, ये एक penny stocks है। एंड इस कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 320 करोड़ रुपीस की है। इस स्टॉक का जो पीई रेशियो है वो 25.4 का है, मतलब अभी कंपनी का जो स्टॉक है वो एक फेयर वैल्यूएशन के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। एंड इस स्टॉक की जो बुक वैल्यू है वो 2.44 रुपीस की है। कंपनी का Dividend यील्ड 0% का है। इस कंपनी की जो आरओसीई यानी कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है वो 13.9% की है, जो कि हमें एवरेज देखने को मिल जाती है। बट वहीं कंपनी का जो आरओई यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी है वो एवरेज से काफी अच्छा है, 28.6% का है। फेस वैल्यू इस स्टॉक की वन रुपीस की है। एंड कंपनी का जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो सिर्फ 0.01 का है। ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कंपनी डेट फ्री है। अगर आप रिजर्व्स के साथ में कंपेयर कर लेंगे तो 100% ऑफ दी कंपनी यहाँ पे डेट फ्री है, यानी कि कर्ज मुक्त है, जो कि काफी ज्यादा अच्छी बात है। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। तो सिंपली हम लोग लास्ट वन ईयर के फाइनेंशियल्स को यहाँ पे कंपेयर कर लेते हैं। सबसे पहले कंपनी की सेल्स की बात करते हैं। तो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी की जो सेल्स थी वो 69 करोड़ रुपीस की थी, वहीं 2023 के अंदर में बढ़ करके 241 करोड़ रुपीस पे आ चुकी है। तो लास्ट वन ईयर के अंदर में कंपनी की सेल्स में हमें एक मैसिव ग्रोथ देखने को मिला है। वहीं अगर हम कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो जहां पे 2022 के अंदर में ये सिर्फ 1 करोड़ रुपीस का था, वहीं 2023 के अंदर में ये बढ़ करके 3 करोड़ रुपीस पे आ चुका है। अब ग्रोथ तो हमें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी देखने को मिली है, बट जितनी तेजी से यहाँ पे सेल्स इंक्रीज हुई है उतना तेजी से ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंक्रीज नहीं हुआ है। एंड कंपनी की जो मार्जिन है वो भी काफी ज्यादा कम है। अगर हम कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी का नेट प्रॉफिट 1 करोड़ रुपीस का था, वहीं 2023 के अंदर में ये बढ़ करके 7 करोड़ रुपीस पे आ चुका है। तो कंपनी के नेट प्रॉफिट के अंदर यहाँ पे हमें एक शानदार ग्रोथ देखने को मिल रही है। बट यहाँ पे अगर आप एक चीज को नोटिस करेंगे तो आपको पता लगेगा कि अभी लास्ट दो ईयर्स के अंदर में ही कंपनी प्रॉफिटेबिलिटी में आई है, उससे पहले 90% ऑफ द ईयर्स कंपनी ने यहाँ पे लॉस रिपोर्ट किया है। तो आने वाले 2 से 3 क्वार्टर्स के ऊपर में और नजर रखिएगा, अगर कंपनी अपने प्रॉफिट को मेंटेन कर पाती है तभी यहाँ पे आप इन्हें एक अच्छा फाइनेंशियल डेटा कह सकते हैं। अगर अब हम बात करें इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, तो हमारे पास में सितंबर 2023 वाले क्वार्टर का लास्ट डेटा है, जिसके अकॉर्डिंग प्रमोटर्स के पास में कंपनी का 20.81% का स्टेक मौजूद है, बाकी का 1.51% का स्टेक फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास में है, 1.08% का स्टेक डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास में है एंड जो मेजॉरिटी ऑफ द स्टेक है यानी कि 76.59% वो यहाँ पे पब्लिक यानी कि रिटेल इन्वेस्टर्स के पास में मौजूद है। All over share holding patterns हमें काफी अच्छे से डाइवर्सिफाई होते हुए देखने को मिलते हैं, बट यहाँ पे एक ही चीज में प्रॉब्लम है कि यहाँ पे जो मेजॉरिटी ऑफ द होल्डिंग है वो पब्लिक यानी कि रिटेल इन्वेस्टर्स के पास में मौजूद है। आने वाले तीन से चार क्वार्टर्स के अंदर में अगर प्रमोटर्स आपको अपनी होल्डिंग इंक्रीज करते हुए देखने को मिलते हैं या फिर फॉरेन इंस्टीट्यूशंस अपनी होल्डिंग इंक्रीज करते हैं तो डेफिनेटली यहां से आप कह सकते हैं कि शेयर होल्डिंग पैटर्न्स हमें सुधरते हुए देखने को मिल सकते हैं। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है इंटेग्रा एसेंशिया लिमिटेड एंड इस कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है E S S E N T I A. अगर हम कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो कंपनी ने यहाँ पे जस्ट अभी कुछ देर पहले स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक स्टॉक है वो दो stocks के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। हाँ, आप ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी stocks हो वो सब के सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड क्योंकि ये अनाउंसमेंट एकदम लेटेस्ट है तो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.